मैं आपको निफ्टी बीज के ऊपर एक रेगुलर इनकम आप कैसे जनरेट कर सकते हो वो एक स्ट्रैटेजी बताऊंगा, सिंपल स्ट्रैटेजी बताऊंगा। वीडियो स्टार्टिंग से लास्ट तक देखिए, कोई भी पार्ट आप मिस करोगे तो आपको ये स्ट्रैटेजी समझ में नहीं आएगा। ये स्ट्रैटेजी मैंने ऑलरेडी इस यूट्यूब चैनल पे अपलोड किया है, लेकिन काफ़ी वीडियो को ये स्ट्रैटेजी बहुत पसंद आया था और इसका रिजल्ट भी उनको अच्छा मिला, इसलिए मैंने ये आपको वीडियो डबल यहाँ पे बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। और थोड़ा बहुत उस वीडियो के अंदर जो पार्ट्स मिस हो गए थे वो भी इस वीडियो में आपको यहाँ पे क्लियर करके बताने वाला हूँ। फर्स्ट टाइम विजिट करें, कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब करने की। डेली बेस के ऊपर आपको intraday लेवल चाहिए तो Telegram channel जरूर ज्वाइन करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इक्विटी का मेरा अलग यूट्यूब चैनल है, सॉरी इक्विटी का मेरा अलग Telegram channel है, वहाँ का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। या आप अबाउट सेक्शन में भी जाके वो आप यहाँ पे Telegram channel जरूर ज्वाइन कर सकते हो। और आपको commodity मार्केट के भी लेवल चाहिए तो commodity का भी आपको एक अलग से Telegram channel है, वो भी आप ज्वाइन कर सकते हो। ऑलमोस्ट यहाँ पे 8000 से भी ज़्यादा मेंबर्स ऑलरेडी ऐड हो चुके हैं, तो आप भी फ़ायदा उठा लीजिए। कोई भी चार्जेस नहीं, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट लेवल में प्रोवाइड कराता हूँ। रही बात निफ्टी बीज की जो स्ट्रैटेजी रहेगी बिल्कुल सिंपल रहेगी। इस स्ट्रैटेजी के बेस के ऊपर आप लाखों करोड़ों रुपए भी कमा सकते हो। आप भी बोलेंगे कि लाखों रुपए कमाने के लिए कोई क्या मामूली खेल है क्या? कोई बड़ी बात नहीं है। लाखों क्या करोड़ों रुपए भी शेयर मार्केट से लोग कमा रहे और पैसिव इनकम जनरेट कर रहे हैं, लेकिन आप भी कर सकते हो, लेकिन आपको कुछ बेसिक रूल को फॉलो करना पड़ेगा। देखो यहाँ पे निफ्टी बीज की बात करेंगे तो निफ्टी बीज ये इंडेक्स है। इंडेक्स कौन सा इंडेक्स? निफ्टी 50 के ऊपर लगाने वाला जो निफ्टी 50 है उसके ऊपर पैसे लगाने वाला है निफ्टी बीज है। निफ्टी बीज क्या है? ये एक ETF है। तो निफ्टी बीज क्या है? ये ETF है। निफ्टी बीज ETF मतलब एक्सचेंज ट्रेडेड फंड। इसका जो पैसा लगता है वो आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे निफ्टी 50 आपको शो ही हो रहा होगा। तो निफ्टी 50 के जो टॉप 50 जो कंपनियां है उनके ऊपर इसका पैसा लगता है। तो अभी बहुत लोग बोलेंगे कि यहाँ पे हम निफ्टी बीज के ऊपर पैसा लगाएंगे तो क्या वो हमारे लिए सेफ है? बिल्कुल आपका पैसा सेफ है। आप यहाँ पे सेबी के रूल के हिसाब से पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो, ना कि कोई यहाँ पे थर्ड पार्टी जो ब्रोकर है उसके थ्रू आप यहाँ पे कोई इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे हो। आपका जो भी इन्वेस्टमेंट बड़ा पैसा होगा, लाखों करोड़ों रुपए भी आप लगाओगे, वो पैसा आपका सेबी के अंडर मैनेज होता रहता है। और मैं यहाँ पे एक सिंगल ETF की बात नहीं करूँगा, यहाँ पे आपको मल्टीपल यहाँ पे ETF की बात करूँगा ताकि आपका पैसा सेफ भी रहे, आपको रिटर्न भी रेगुलर मिलते रहे और आपका जो पैसा है वो गिरावट में भी अच्छा बने और ऊपर जाने के बाद भी बने। रही बात यहाँ पे मैंने एक सर आप कोर्स स्टार्ट कर लीजिए। बहुत लोग ये पूछ रहे थे कि हमको टेक्निकल एनालिसिस सीखना है, तो टेक्निकल एनालिसिस के बेस के ऊपर भी यहाँ पे टेक्निकल नॉलेज मैं शेयर कर रहा हूँ। कौन सा नॉलेज? सपोर्ट रेजिस्टेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। 90% लोगों को सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रॉ करना नहीं आता, तो वो भी इस कोर्स के बीच में आपको सिखाने वाला हूँ। तो लोवेस्ट फीस के साथ ये आपको मैं बताने की कोशिश करूंगा, बिल्कुल आप ज्वाइन कर सकते हो। इसके लिए आपको कोई भी यहाँ पे क्वेरी है तो 9797773219 इसके ऊपर मुझे व्हाट्सअप जरूर कर लीजिए। ये व्हाट्सअप नंबर रहेगा, कोर्स के रिगार्डिंग आपको व्हाट्सअप करना है, ना कि कॉल करना है।
इस कोर्स के बीच के दौरान तो इस कोर्स में काफ़ी अच्छी अच्छी इंफॉर्मेशन मैं प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो टेक्निकल एनालिसिस में सपोर्ट रेजिस्टेंस कैसे ड्रॉ करते हैं, फॉल्स ब्रेकआउट को कैसे आपको फॉलो करना है, रेजिस्टेंस को कैसे फॉलो करना है, सपोर्ट कैसे फॉलो करना है, सपोर्ट कैसे फॉलो करना है, रेजिस्टेंस कैसे फॉलो करना है, फॉल्स ब्रेकआउट के साथ आपकी प्रॉपर एंट्री कैसे होना चाहिए, प्रॉपर ट्रेल स्टॉप लॉस कैसे लगाना है, स्टॉप लॉस कैसे लगाना है, intraday से आपकी रेगुलर इनकम कैसे जनरेट कर सकते हो, कौन सी स्ट्रैटेजी यूज करना चाहिए, मैं खुद की भी स्ट्रैटेजी आपको यहाँ पे आपको डिस्कस करके बताने वाला हूँ। तो बिल्कुल आप ज्वाइन कर सकते हो, नंबर ऑलरेडी मैंने प्रोवाइड किया हुआ है। अभी बात करेंगे हमारी ये जो रेगुलर इनकम जो स्ट्रैटेजी है ईटीएफ के ऊपर, उसके ऊपर फोकस करेंगे। सबसे पहले जो ईटीएफ लिया है वो निफ्टी बीज के ऊपर ईटीएफ लिया है। स्ट्रैटेजी की बात करेंगे तो ये स्ट्रैटेजी बिल्कुल आपको रेगुलर फॉलो करना है। मार्केट गिर जाए या ऊपर जाए उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो आपका पैसा कहाँ पे लगने वाला है? निफ्टी 50 के टॉप 50 जो कंपनियां उसके ऊपर लगने वाला है। सबसे बड़ी कंपनी आपको पता होना चाहिए रिलायंस है, उसके ऊपर आपका पैसा लगेगा। सेकंड है हिंदुस्तान यूनिलीवर्स के ऊपर आपका पैसा लगेगा। उसके बाद एशियन पेंट जो कंपनी है उसके ऊपर आपका पैसा लगने वाला है। टीसीएस जो कंपनी है, इन्फोसिस जो कंपनी है, विप्रो के अंदर आपका पैसा लगने वाला है। HDFC bank, SBI bank, ICICI bank, Kotak bank, ऐसे टॉप टेन जो कंपनियां हैं उसके ऊपर सबसे ज़्यादा पैसा लगेगा। निफ्टी फिफ्टी की टॉप टेन जो कंपनियां उसके ऊपर सबसे ज़्यादा पैसा लगेगा। बाकी जो बचे फोर्टीज जो कंपनियां हैं उसके ऊपर एक स्मॉल अमाउंट में आपका जो मल्टीपल इन्वेस्टमेंट होने वाला है। तो आपको घबराने की जरूरत नहीं। सालाना कितना रिटर्न ये बना के दे सकता है, तो एग्रीगेट 20 से लेकर 30 परसेंट तक आपको निफ्टी फिफ्टी रिटर्न देता है सालाना। कौन से यहाँ पे कंटिन्यू वन इन्वेस्टमेंट करते हो तो, लेकिन हर गिरावट में बाय करते हो और ऊपर जाता है तो आप यहाँ पे ज़्यादा मतलब कम से कम सालाना 40 से लेकर 45 परसेंट तक भी आप यहाँ पे शॉर्ट टर्म में प्रॉफिट गेन कर सकते हो। और इस साल की बात करेंगे 2022 में तो थोड़ा सा यहाँ पे रिटर्न कम बने हैं, इतने बड़े बड़े रिटर्न नहीं बने, लेकिन यहाँ पे आप मंथली यहाँ पे बात करूँगा तो आप यहाँ पे मंथली तीन से लेकर पाँच परसेंट का प्रॉफिट गेन कर सकते हो। किसी महीने में आपको प्रॉफिट नहीं मिला तो नेक्स्ट महीने में आपको जरूर प्रॉफिट मिलेगा। तो सबसे पहले कौन सा ईटीएफ लेना, तो यहाँ पे मैंने टॉप फोर ईटीएफ मैंने यहाँ पे लिया है। तो सबसे पहले जो ईटीएफ रहेगा वो निफ्टी बीज का रहेगा। निफ्टी बीज के ऊपर आपको कैसे इन्वेस्टमेंट करना है, यहाँ पे आपको पांच डिवाइडेशन करना है। First dividation, second, third, fourth और फिफ्थ, पांच डिवाइडेशन करना है। किसका? आपके पास जो अमाउंट है उसका पांच डिवाइडेशन करना है। तो पांच डिवाइडेशन के लिए मैंने एक स्मॉल एक अमाउंट लिया है, वो लिया है पच्चीस लाख का एक इन्वेस्टमेंट प्लान लिया है। ये स्ट्रैटेजी आप पाँच लाख के पाँच डिवाइडेशन करके भी ले सकते हो। आपके पास एक लाख रुपए है तो एक लाख का डिवाइडेशन करके आप पाँच डिवाइडेशन कर सकते हो। मान के चलो आपके पास एक लाख का कैपिटल है तो आप इनिशियली बीस हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट कर लीजिए, उसके पाँच डिवाइडेशन कर लीजिए। सेकंड चीज़ है, आपके पास फाइव लाख का इन्वेस्टमेंट है तो इसका इनिशियली वन लाख का इन्वेस्टमेंट, बाकी चार लाख का चार डिवाइडेशन बच जाएंगे, उनके ऊपर आपको डिवाइडेशन करना है। तो मैंने यहाँ पे एक पच्चीस लाख का स्मॉल स्मॉल यहाँ पे एक पच्चीस लाख का मैंने यहाँ पे एक स्मॉल अमाउंट लिया। स्मॉल अमाउंट यहाँ पे आपको इनिशियली फाइव लाख रुपीज़ का आपको इन्वेस्टमेंट करना है। ध्यान में रखना, फाइव लाख का इन्वेस्टमेंट करना है।
सबसे पहले इन्वेस्टमेंट रहेगी आपके निफ्टी बीज के ऊपर। यहाँ पे निफ्टी बीज के ऊपर सबसे पहले इन्वेस्टमेंट रहेगा। जो भी रेट चल रहा है, मान के चलो अभी यहाँ पे 198 के आसपास चल रहा है, तो मैं यहाँ पे दो सौ रुपये पकड़ लेता हूँ। दो सौ रुपये से आपको अभी ये सी एम पी रेट से आपने बाय कर लिया। कितने लाख की बाइंग हो जाएगी आपकी? यहाँ पे फाइव लैक्स की एक बाइंग हो जाएगी। अभी यहाँ से फाइव लैक्स के बाइंग के बाद यहाँ से मार्केट आपके बाइंग रेट से तीन परसेंट ऊपर जाता है। ध्यान में रखना, आपके बाइंग रेट से तीन परसेंट ऊपर जाता है। एक महीने के अंदर ये तीन परसेंट ऊपर जाता है तो आपको प्रॉफिट बुक करके निकल जाना है। तो पाँच लाख के ऊपर जो भी प्रॉफिट होगा तीन परसेंट के हिसाब से, तो आपको वो प्रॉफिट हो जाए एक महीने के अंदर। तो एक लाख के ऊपर यहाँ पे तीन हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो जाएगा। फर्स्ट इन्वेस्टमेंट के बाद यहाँ पे एक लाख का तीन हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो जाएगा। तो पाँच तेरी कितना हो गया, पाँच तेरी पंद्रह हज़ार रुपये का यहाँ पे आपको एक प्रॉफिट हो जाएगा। तो यहाँ से फर्स्ट बाइंग होने के बाद आपको कितना हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो जाएगा, पंद्रह हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो जाएगा। अभी जरूर नहीं कि आपने यहाँ पे फाइव लैक्स का इन्वेस्टमेंट किया वैसे ही मार्केट ऊपर जाएगा। ऐसे बहुत कम बार ऐसे होगा जो फर्स्ट बाइंग करते ही आपका मार्केट ऊपर जाए, तो ऐसा बहुत कम बार होगा। लेकिन ध्यान में रखना, यहाँ से मार्केट तीन परसेंट डाउन आता है। ध्यान में रख के दोबारा बता रहा हूँ, पाँच लाख की आपने फर्स्ट बाइंग किया, यहाँ से मार्केट तीन परसेंट डाउन आता है, तो नेक्स्ट बाइंग आपको निफ्टी बीज के अंदर नहीं करना है। ध्यान में रखना, नेक्स्ट बाइंग आपको करना है एस बी आई निफ्टी जो ई टी एफ है उसके ऊपर करना है। एस बी आई निफ्टी आपको इस नाम से आपको सर्च करना है। इसका भी सेम टू सेम पैसा आपका निफ्टी फिफ्टी जो इंडेक्स है उसके ऊपर लगता है। लेकिन जो ये ई टी एफ किसका है, एस बी आई बैंक का ये ई टी एफ है। ये किसका है, एस बी आई बैंक का। तो आपको सेकंड बाइंग यहाँ से जो फर्स्ट बाइंग किया आपने, मान के चलो फर्स्ट बाइंग आपने यहाँ पे किया निफ्टी बीज के अंदर, वहां से ये निफ्टी भी तीन परसेंट डाउन आता है, तो आपको किसमें अंदर करना है, एस बी आई निफ्टी के अंदर करना है। जैसे आपने एस बी आई निफ्टी के ऊपर आपने बाइंग किया, वो बाइंग रेट से आपका तीन परसेंट ऊपर जाता है, तो यहाँ पे भी आपको पंद्रह हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो जाएगा, क्योंकि इसके अंदर आपने कितना लाख की बाइंग किया, पाँच लाख की बाइंग किया। अभी हो सके ये पाँच लाख की बाइंग करने के बाद, जैसे आपने फर्स्ट निफ्टी बीज में बाई किया, वहां से मार्केट तीन परसेंट डाउन आया तो आपने एस बी आई के अंदर किया। सेकंड आपकी बाइंग हो गई यहाँ पे एस बी आई के अंदर। थर्ड बाइंग आपको आई सी आई सी आई निफ्टी के अंदर करना है। कितने परसेंट नीचे, जब एस बी आई की बाइंग होने के बाद वहां से एस बी आई का तीन परसेंट डाउन आता है तो आईसीआईसीआई निफ्टी, ये एन एस सी कोड है, इसके अंदर करना है। इसका भी पैसा कहाँ पे लगता है, इसका भी पैसा आईसीआईसीआई आईसीआईसीआई निफ्टी जो ये है, इसका भी पैसा डायरेक्ट आपको निफ्टी फिफ्टी के ऊपर लगता है। निफ्टी फिफ्टी जो इंडेक्स है उसके ऊपर लगता है। जैसे निफ्टी बीज का पैसा लगता है, सेम इसका भी पैसा लगता है। तो ये कब करना है, जब आपका तीन परसेंट डाउन आएगा तब बाय करना है। जब तीन परसेंट आईसीआईसीआई बैंक के अंदर भी आपका यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया तीन परसेंट डाउन पे, और जैसे इसके अंदर आपको तीन परसेंट का प्रॉफिट मिलता है तो आपको क्या करना है, प्रॉफिट बुक करके निकल जाना है, और इसके अंदर भी आपको पंद्रह हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो जाएगा। ध्यान में रखना, पंद्रह हज़ार का प्रॉफिट हो जाएगा तीन परसेंट के हिसाब से।
अभी बात करते हैं चौथी बाइंग करेंगे यहाँ से, और यहाँ से तीन बाइंग करने, आईसीआईसीआई बाई करने के बाद भी मार्केट ऊपर नहीं जाता है, वो वहाँ से भी तीन परसेंट डाउन आता है। तो उसके बाद आपको करना है कोटक निफ्टी के अंदर। तो ध्यान में रखना, ये एनएससी कोड आपको सर्च करके डालना है, एनएससी के अंदर आपको मिल जाएगा कोटक निफ्टी के ऊपर। तो जैसे कोटक निफ्टी यहाँ पे आईसीआईसीआई के खरीदने के बाद तीन परसेंट डाउन आता है तो कोटक के अंदर बाइंग करना है। तो टोटल आपके पास कंटिन्यू मार्केट गिरता रहता है, यहाँ पे तीन तीन परसेंट डाउन पे गिरता रहता है, तीन तीन परसेंट डाउन पे गिरता रहता है। तो टोटल आपकी बाइंग हो जाएगी, यहाँ पे चौथी बाइंग हो गई। तो चार बाइंग के बाद पाँच सौ बीस लाख का इन्वेस्टमेंट हो गया। अभी बची है लास्ट बाइंग। तो लास्ट बाइंग आपको क्या करना है, यहाँ से भी जो कोटक का बाई किया वहां से भी मार्केट तीन परसेंट डाउन आता है। तो आपको क्या करना है, कोटक के बाद आपको कोटक के अंदर इन्वेस्टमेंट नहीं करना है। कोटक के अंदर तो ऑलरेडी पाँच लाख की इन्वेस्टमेंट कर लिया। उसके बाद आपको क्या करना है, निफ्टी बीच के अंदर लास्ट बाइंग फिर दोबारा आपको करना है। तो वहां से भी आपको तीन परसेंट डाउन आ गया, तो आपको फिर आपको पांच लाख की बाइंग आपको निफ्टी बीच के अंदर करना है। तो जो टॉप की बाइंग किया था उसकी एवरेज कॉस्ट बहुत नीचे आ जाएगी, क्योंकि आपने सबसे पहले कौन सा बाय किया था, निफ्टी बीच बाय किया था, तो उसकी एवरेज कॉस्ट बहुत नीचे आना चाहिए। नहीं आएगी तो बहुत दिन तक वेट करना पड़ सकता है। अभी बहुत लोग पूछेंगे सर तो मार्केट गिरता रहेगा तो हमको बहुत दिन वेट करना पड़ेगा। आपको ज़्यादा दिन वेट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये टोटल पच्चीस लाख का एक इन्वेस्टमेंट प्लान रहेगा, ध्यान में रखना। अभी यहाँ से देखो मार्केट एग्रीगेट एक एवरेज आप निकालोगे पुराना, तो आप यहाँ पे एक सर्च करके देखना, आप बैक डाटा सर्च के देख लीजिए, निफ्टी इन एन एवरेज पंद्रह से लेके बीस परसेंट का करेक्शन करती है, ध्यान में रखिए। तो यहाँ से आपको पंद्रह परसेंट का करेक्शन आप इजीली यहाँ पे कवर कर लोगे। और ज़रूरी नहीं कि मार्केट कंटिन्यू पंद्रह परसेंट गिरेगा, ऐसा कोई नहीं, बीच में कोई ना कोई पोजीशन आपकी हल्की हो जाएगी। मान के चलो आपने निफ्टी बीच बाय किया, उसके बाद येस बाय बाय किया, उसके बाद आईसीआईसीआई बाय किया, तो जैसे आईसीआईसीआई का बाय हो गया वहां से तीन परसेंट पे एग्जिट कर दिया, जैसे वो एग्जिट कर दिया वहां से फिर तीन परसेंट डाउन आ गया, तो फिर आपको आईसीआईसीआई के अंदर दोबारा आपको बाइंग करना है। ध्यान में रखना, सेम स्ट्रेटजी को रूल फॉलो करते हुए आपको आगे चलना है। स्ट्रेटजी बिल्कुल सिंपल रहेगी, नाइन्टी परसेंट लोग सही से रूल को फॉलो नहीं करेंगे तो प्रॉफिट नहीं मिलेगा। रही बात अभी यहाँ पे रिस्क एंड रिवॉर्ड की, तो रिस्क लोग पूछेंगे सर हमारा पैसा कितने दिन के लिए ब्लॉक रह सकता है, तो यहाँ पे मैं ब्लॉक की बात कर रहा हूँ। आपका मैक्सिमम टू मैक्सिमम यहाँ पे पैसा आपका मैक्सिमम पे जो है एक क्वार्टरली तक रह सकता है। यहाँ से तीन से लेके चार महीने तक मैं मैक्सिमम की मैक्सिमम गिरावट हो सकती है। यहाँ पे बहुत कम चांसेस होता है तीन से चार महीना, लेकिन मैं मैक्सिमम की बात कर रहा हूँ, इतना हो सकता है। लेकिन सारी की सारी पोजीशन आपकी ब्लॉक नहीं रहेगी, इतना तो मैं यहाँ पे जो बैक डाटा मैंने हिस्ट्री चेक किया उसके ऊपर यहाँ पे बताने की कोशिश किया। रही बात यहाँ पे मैक्सिमम टू मैक्सिमम कितना करेक्शन हो सकता है, बहुत लोगों का सवाल होगा। तो दस ले लेके पंद्रह साल के बीच में फर्स्ट ये ऐसा हुआ था दो हज़ार उन्नीस से लेके बीच के बीच में।
कि 40 परसेंट की करेक्शन देखने को मिली थी 2000 के आठ के क्राइसिस के बाद। तो जो ये डाटा मिला है कम से कम 12 साल बाद आपको ये देखने को मिला, जो इंडेक्स के ऊपर आपको 40 परसेंट का करेक्शन देखने को मिला। इतना करेक्शन अभी तक के हिस्ट्री में ओनली दो बार हो चुका है। निफ्टी की बात करूंगा 1984 से लेके अभी तक के हिस्ट्री में यहाँ पे दो बार ऐसे हो चुका है। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं। 1992 के बीच में भी एक बार यहाँ पे हुआ था, उसके बाद 2008 में एक बार हुआ था और 2019 और बीच के बीच में ऐसे तीन बार ऐसे हुआ है, जो 40 परसेंट से ऑलमोस्ट करेक्शन आपको देखने को मिला इंडेक्स के ऊपर। तो इतना बड़ा करेक्शन आपको बार बार देखने को नहीं मिलेगा। एवरेज आपको मैं बता रहा हूँ, मंथली आपको आठ से लेकर दस परसेंट का मैक्सिमम गिरावट आपको मिल सकता है और क्वार्टरली टू क्वार्टरली गिरावट पंद्रह से लेकर बीस परसेंट मैक्सिमम गिरावट देखने को मिल सकती है। और इतना करेक्शन होना ही चाहिए ताकि आपकी जो एवरेज कॉस्ट नीचे आती रहेगी और आपको अच्छा खासा हेवी प्रॉफिट हो जाएगा। तो आपकी पांचों की पांचों बाइंग होती है तो इन एन एवरेज मैं पकड़ता हूँ साठ से लेके सत्तर हजार रुपये का आपको प्रॉफिट एक वन टाइम पे हो सकता है। वन टाइम की बात कर रहा हूँ। और महीने में आपको ऐसे दो बार अपॉर्चुनिटी मिला, किसी मंथ में आपको दो बार भी अपॉर्चुनिटी मिल सकता है, किसी महीने में नहीं भी मिल जाएगा। तो किसी में महीने मिला तो चार दूनी एक सौ बीस, तो एक लाख बीस हजार तक का भी प्रॉफिट यहाँ से आपको होने वाला है। और एक लाख बीस हजार से भी ज़्यादा प्रॉफिट किसी टाइम हो सकता है, किसी टाइम आपको पचास हजार रुपये भी हो सकता है। कम से कम एक इमरजेंसी फंड आपको रखना ही रखना है। इमरजेंसी फंड आपको रखना इसलिए क्योंकि एक मार्केट है और आप इतना हेवी मार्केट के साथ ट्रेडिंग कर रहे हो या हेवी क्वांटिटी के साथ ट्रेड कर रहे हो या हेवी अमाउंट के साथ ट्रेड कर रहे हो, तो कम से कम आप 25 लाख का इन्वेस्टमेंट करते हो यहाँ पे, तो कम से कम आपके पास एक 5 लाख का एक इमरजेंसी फंड होना चाहिए। और वो इमरजेंसी फंड आपको कब यूज करना है, कम से कम 30 परसेंट करेक्शन होने के बाद। ध्यान में रखना, वो जो 5 लाख का आपके पास इमरजेंसी फंड रहेगा वो आपको 30 परसेंट करेक्शन होने के बाद ही यूज करना है, तब तक आपको यूज नहीं करना है। वो अमाउंट आप अलग से डीमैट अकाउंट में रखने से अच्छा आप सेविंग अकाउंट में रख लीजिए, कहीं दूसरी जगह यूज कर लीजिए, लेकिन वो अमाउंट आपको जब निफ्टी 30 परसेंट डाउन आएगा तब यूज करना है। क्योंकि आप जब इतना हेवी क्वांटिटी के साथ ट्रेड ले रहे हो तो एक आपको रिस्क मैनेज करने के लिए एक इमरजेंसी फंड होना चाहिए। जब 25 लाख का पूरा प्लानिंग सेटअप कर लिया तो क्यों ना एक इमरजेंसी फंड रखा कर हम जो नीचे की तरफ से भी एक बाय कर सकते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। पिछले वाले वीडियो में ये चीज़ नहीं बताया था मैंने। और रही बात यहाँ पे पूरा क्लियर आपको यहाँ पे आपके प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश किया कि आपको कौन-कौन से डाउट है वो यहाँ पे डिस्कस करने की कोशिश किया। अभी लोग बहुत बोलेंगे सर हमारे पास तो 25 लाख रुपए नहीं है, 30 लाख रुपए नहीं है। तो मैंने यहाँ पे पहले ही बोला था आप 1 लाख रुपए से भी स्टार्ट कर सकते हो और 5 लाख रुपए से भी स्टार्ट कर सकते हो।
और यहाँ से आपको मैं बताना चाहता हूँ, इन एन एवरेज आपको 12 महीने में आपको ये अच्छा खासा रिटर्न आपको देगा। रेगुलर आपको यहाँ पे ये स्ट्रेटजी यूज करना है। मैंने क्लियर बोला किसी मंथ में आपको प्रॉफिट नहीं मिलता तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको नेक्स्ट महीने में आपको ज़रूर ये पैसा बना के देगा। अभी बात करेंगे डाटा, जो बैक डाटा है उसके ऊपर आप कैसे चेक कर सकते हो। तो आपको ट्रेडिंग व्यू जो ऐप्स है उसके ऊपर जाइए, ट्रेडिंग व्यूज़ के ऊपर आपको पूरा हिस्ट्री यहाँ पे आपको दिखेगा, वो पूरा हिस्ट्री देख लीजिए और आप अपना ट्रेडिंग सेटअप कर लीजिए। उसके हिसाब से यहाँ पे मनी मैनेजमेंट करते हुए ट्रेडिंग करना है। अभी लोग, बहुत लोग मेरे को ये पूछ रहे थे कि एक्सेल सीट की ज़रूरत है क्या। मेरे को यहाँ पे एक्सेल सीट की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं कोई भी ट्रेड, कोई भी वीडियो प्रैक्टिकल करने के बाद ही बताता हूँ, तभी आपको मैं शेयर करता हूँ। तो मेरे लिए पर्सनली यहाँ पे एक्सेल सीट की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं खुद यहाँ पे प्रैक्टिकली करता हूँ। आपको एक्सेल सीट चाहिए तो आपको ट्रेडिंग व्यू में जाइए और ट्रेडिंग व्यू से आप एक्सेल सीट की जगह आप खुद यहाँ पे चार्ट के बेस के ऊपर यहाँ पे चेक कर सकते हो। तो बहुत लोगों का ये भी लास्ट वीडियो में क्वेरी आया था कि सर यहाँ पे एक्सेल सीट चाहिए, आप डेमो करके देख लीजिए और डेमो करके दिखाइए। तो आपको डेमो चाहिए, आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हो तो आपको 9797773219 इसके ऊपर आप मुझे व्हाट्सअप कर लीजिए। आपको मैं वहाँ पे आपको लाइव सेशंस में कैसे प्रॉफिट गेन करते हैं और जो निफ्टी बीज के ऊपर जो मेरा खुद का इन्वेस्टमेंट है वो भी वहाँ पे मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। मिलते हैं नए वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।